Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में भारतीय संविधान से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया था। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? तो 6 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लगा था। भारत में पहली बार संविधान दिवस किस वर्ष मनाया गया था? तो 2015 में मनाया गया था। संविधान में धर्मनिरपेक्ष और समाजवाद शब्द किस वर्ष जोड़े गए? तो 1976 में जोड़े गए। पंचवर्षीय योजना की अवधारणा किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो सोवियत संघ के संविधान से प्रेरित है। किस भाग को संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो प्रस्तावना को कहा जाता है। भारतीय संविधान को लागू करते समय इसमें जो है कितने अनुच्छेद, भाग व अनुसूचियां थे? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद, भाग और अनुसूचियां हैं? तो 448 अनुच्छेद हैं, 25 भाग हैं और 12 अनुसूचियां हैं। देश का कौन सा सर्वोच्च कानून है? तो भारतीय संविधान देश का सर्वोच्च कानून है। भारत का संविधान किसके द्वारा बनाया गया था? तो संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा बनाया गया था। भारतीय संविधान को अंगीकृत कब किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। भारत का मूल संविधान कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो देहरादून से प्रकाशित हुआ था। मूल संविधान कितने शब्द से बना है? तो यह जो है अस्सी हजार शब्द से बना है। किस देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान है? तो भारत का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। संविधान के लिखित संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। भारत का मूल अधिकार कहाँ संरक्षित है? तो संसद भवन में जो है संरक्षित है। प्रारूप समिति में भारत संविधान को किस भाषा में लिखा गया था? तो केवल अंग्रेजी में लिखा गया था। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का चक्कर क्या निरूपित करता है? तो सत्य की बात जो है निरूपित करता है चक्र। भारत संपूर्ण संप्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बना। केंद्रीय विधानमंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो विट्ठल भाई पटेल थे। किस देश के में लोकतंत्र नहीं है? तो कौन से देश में लोकतंत्र नहीं है? चाइना में लोकतंत्र नहीं है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो इंग्लैंड से ली गई है।
भारतीय संविधान में संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया को कहाँ से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। भारत की संविधान सभा को किस योजना द्वारा गठित किया गया था? तो कैबिनेट मिशन के द्वारा गठित किया गया था। भारतीय संविधान की रचना के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो बी एन राव थे। संविधान सभा में राष्ट्रीय गान कब अपनाया गया? तो छब्बीस चौबीस जनवरी 1950 को अपनाया गया। भारत के अंतरिम संसद में कितने सदस्य थे? तो दो सौ छियानवे सदस्य थे। संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं थीं? तो पंद्रह महिलाएं थीं। भारतीय संविधान को बनाने में कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो बारह अधिवेशन हुए थे। आज़ाद भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किसके द्वारा किया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा किया गया था। हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहाँ गाया गया? तो 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता में गाया गया। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो जी वी मावलंकर थे। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकांकी स्रोत क्या है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है। भारत एक है तो भारत एक जो है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा कब प्रदान किया गया? तो 1971 में प्रदान किया गया। राज्यसभा की बैठक का सभापतित्व कौन करता है? तो कौन करता है? उपराष्ट्रपति करते हैं। संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो इकसठवां संविधान संशोधन 1989 द्वारा कर दी गई। भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब संपन्न कराया गया था? तो उन्नीस सौ बावन में संपन्न कराया गया था। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन। कौन है वर्तमान में? सुकुमार सेन है। क्वेश्चन क्या है? किस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया? तो 1833 का चार्टर अधिनियम के द्वारा। भारत के मुख्य चुनाव के निर्वाचन नियुक्त किसके द्वारा की जाती है? तो मुख्य चुनाव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के तहत सुनिश्चित की गई? तो अनुच्छेद 19 के तहत सुनिश्चित की गई।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को संविधान का संशोधन करने की शक्ति देता है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। क्वेश्चन हमारा क्या है? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी सदस्य थे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया था। भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लगा था। भारत में पहली बार संविधान दिवस कब मनाया गया था? तो 26 नवंबर 2015 को मनाया गया था। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। भारतीय संविधान को लागू करते समय कितने अनुच्छेद, भाग व अनुसूचियां थे? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। भारतीय संविधान के किस भाग को संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो प्रस्तावना को, जिसको उद्देशिका कहा जाता है, इसी को संविधान की आत्मा कहते हैं। भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। भारतीय संविधान को बनाने के लिए कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो कुल 12 अधिवेशन हुए थे। भारत देश का सर्वोच्च कानून कौन सा है? तो भारतीय संविधान जो है भारत देश का सर्वोच्च कानून है। भारत का मूल संविधान कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो सर्वे ऑफ इंडिया देहरादून से प्रकाशित हुआ था। भारतीय संविधान को अपने हाथों से कागज पर लिखने वाले व्यक्ति कौन थे? तो प्रेम बिहारी नारायण वाद राजवाद ज़्यादा थे, राय ज़्यादा थे। नेक्स्ट हमारा क्या है? भारतीय संविधान की रचना के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो बी एन राव थे। वर्तमान में संविधान में शिक्षा को कौन सी सूची में रखा गया है? तो समवर्ती सूची में रखा गया है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किस संविधान से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। किस देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है? तो भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो इंग्लैंड से ली गई है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो अमेरिका के संविधान से ली गई है। भारतीय संविधान में पंचवर्षीय योजना की अवधारणा किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो सोवियत संघ के संविधान से प्रेरित है।
भारतीय संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? आयरलैंड से ली गई है। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था। भारतीय संविधान का पहला संशोधन किस वर्ष हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। किस संविधान संशोधन को भारत का लघु संविधान भी कहा जाता है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन को कहा जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां जोड़ी गई तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई। संविधान की प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया? तो एक बार जो प्रस्तावना में संशोधन किया गया। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? इकसठवां संविधान संशोधन द्वारा कर दी गई। संसद भवन का उद्घाटन कब हुआ था? तो 1927 में हुआ था। संसद भवन का उद्घाटन किसने किया था? तो लॉर्ड डफरीन ने किया था, सॉरी लॉर्ड इरविन ने किया था। संसद का उच्च सदन कौन सा है? तो राज्यसभा संसद का उच्च सदन है। संसद का निम्न सदन कौन सा है? तो लोकसभा संसद का निम्न सदन है। हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहाँ गाया गया? तो 27 दिसंबर 1911 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था।